हेलो एवरीवन, अगर आप अपनी ias की तैयारी घर बैठे करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपको ऐसे एक ऐप के बारे में बताने जा रहा हूं जिस ऐप में आपको ias बनने की जो भी रिसोर्सेज चाहिए वो सारे एक ही जगह पर अवेलेबल हैं, तो कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहले आप अपने प्ले स्टोर में आ जाइए और यहाँ पे टाइप करिए NCERT for UPSC। जैसे ही आप सर्च करेंगे यहाँ फर्स्ट नंबर पर जो ये दिखेगा इस पर आप क्लिक कर देंगे। मैंने इसको ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है तो यहाँ ओपन का ऑप्शन आ रहा है, आपको इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा तो आप इंस्टॉल करके ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद इसका जो इंटरफेस है कुछ इस तरीके से खुलेगा। तो ये इसका इंटरफेस है। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे सिलेबस। तो सिलेबस में Prelims का सिलेबस, Prelims में जनरल स्टडीज़ का, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये जनरल स्टडीज़ का सिलेबस आ गया। फिर आप बैक जाएंगे सी सेट का सिलेबस, तो सी सेट का सिलेबस आ गया। फिर आप आ जाएंगे Mains का, तो यहाँ पे आपको क्वालिफाइंग का ये आ गया, पेपर वन और पेपर टू का, एसे का सिलेबस यहाँ से आ गया। आगे बात तो ये जी एस वन का सिलेबस हो गया। आप नीचे जाएंगे तो उसी तरीके से जी एस फोर का देख ले तो जी एस फोर का हो गया। फिर आप आएंगे ऑप्शनल में। ऑप्शनल में सारे सब्जेक्ट का जो है वो आपको मिल जाएंगे, चाहे लिटरेचर हो या कोई दूसरा आपका ऑप्शनल हो। फॉर एग्जांपल अगर मैं मैथमेटिक्स आपको दिखाऊं तो मैथमेटिक्स का यहाँ पे पेपर वन का ये पूरा सिलेबस है। नीचे आप जाएंगे तो पेपर टू का पूरा सिलेबस है। सिमिलरली सारे ऑप्शनल का सिलेबस यहाँ पे हो गया। तो पहला UPSC का पूरा सिलेबस आपके मोबाइल ऐप में होगा एक हैंड में। दूसरी चीज़, NCERT पे जब आप क्लिक करेंगे तो क्लास फाइव से क्लास ट्वेल्व तक का जो है वो NCERT बुक मिलेगा। अब यहाँ पे हिंदी में और इंग्लिश में दोनों में मिलेगा। फॉर एग्जांपल अगर मैं टेंथ पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे economics, geography, history, polity, science, यही चीज़ हमको हिंदी में भी मिलता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे इकोनॉमिक्स को मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे हमारा डेवलपमेंट चैप्टर आता है, जिसको क्लिक करने के बाद जो है वो हम हमारा गूगल ड्राइव खुलेगा और पीडीएफ हमें डाउनलोड हो जाएगा। तो अभी मैं आपको डाउनलोड करके नहीं दिखा रहा। इसके हिंदी में आ जाए अर्थशास्त्र तो यहाँ पे उसी तरीके से, और आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो फिर डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। एक मैं आपको दिखाता हूँ करके कि कैसे ये आएगा। तो ये आप देखिए, ये हमारा जो पहला चैप्टर है वो चैप्टर हमारे पास आ गया है। अब जैसे ही यहाँ डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे ये जो बुक है वो डाउनलोड हो जाएगा। चलिए, NCERT तो आपको हर जगह मिल जाती है, तो हम NCERT की बात नहीं करते हैं, ठीक है, बैक आ जाते हैं। NCERT आसानी से हर जगह अवेलेबल है। ओल्ड बुक्स की बात करते हैं तो ओल्ड बुक्स में सारे क्लास फाइव से जो है वो आपको ट्वेल्थ तक मिल जाएगा। फॉर एग्जांपल एलेवेंथ की बहुत सारे लोग जो है वो रिकमेंड करते हैं कि आपको एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ना चाहिए, तो यहाँ पे आइए और हिस्ट्री पे क्लिक करिए। हिस्ट्री पे जब आप क्लिक करेंगे तो हिस्ट्री का यहाँ से जो है वो आ, उसी तरीके से ये ओपन हो जाएगा। ये आप देखेंगे तो यहाँ पे जो है वो आपको हिस्ट्री की बुक जो है वो मिल गई। तो हिस्ट्री की बुक आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। वापस आ जाते हैं हम लोग, ठीक है, क्लास इलेवेंथ। अब यहाँ पे NIOS की बुक भी कितने लोगों को डिमांड होती है कि हिस्ट्री जैसे एंशिएंट, मेडिवल, मॉडर्न, आपको यहाँ सारी चीज़ें मिल जाएंगी। फॉर एग्जांपल हम लोग एंशिएंट पे क्लिक करेंगे तो एंशिएंट डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम समझ लिए कि NCERT बुक या इस तरीके के जो Standard Books हैं, इसमें आपको Tamil Nadu Books भी मिल जाएगा, तो इस बात को भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आप जब इसमें क्लिक करेंगे ओल्ड NCERT BOOKS में यहाँ पे, तो आपको नीचे जो है वो तमिलनाडु, यहाँ देखिए हिस्ट्री Tamil Nadu बोर्ड क्लास जो है वो एलेवेंथ। यहाँ पे आप देखेंगे तो ancient India R S Sharma, medieval India और इस तरीके से सारे जो हैं वो बुक आपको मिल जाएंगे। ये NCERT की बात हो गई, NIOS की बात हो गई, तो ये सारी तो सिंपल सिंपल बात है। अब यहाँ पे देख लेते हैं Prelims का जो पेपर है वो हमारा कैसे है। तो यहाँ पे 2011 से 2020 तक का पेपर है। फॉर एग्जांपल 2020 पे हम लोग क्लिक करेंगे तो ये देखिए, ये हमारे सामने 2020 का प्री का जो पेपर है वो ओपन हो गया है और हम इसको पूरा देख सकते हैं। इंटरनेट स्लो है, इसकी वजह से आगे का जो पेज है वो ओपन होने में टाइम लग रहा है। और यहाँ पे डाउनलोड का जो ये ऑप्शन दे रहा है ना, यहाँ पे आप इसको जब क्लिक करेंगे तो ये आपके फाइल में भी सेव हो जाएगा। तो देखिए यहाँ से खुल गया, तो आप इसको आसानी से, अब पिछले पिछली बार मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें आप प्रीवियस ईयर्स के पेपर फाइंड करना चाहते थे, तो उसमें इंग्लिश में सारी चीज़ थी, हिंदी में नहीं थी। तो यहाँ पे आपको हिंदी वाली भी मिल जाएगी, तो इस बात को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए, तो ये तो हो गई Prelims की। सी सेट की उसी तरीके से आपको 2011 से 2020 तक की हो जाएगी। आप क्लिक करिएगा तो ये डाउनलोड हो जाएगा और आसानी से ये आपके फाइल में सेव होगा, फोल्डर में, जिसको आप ऑफलाइन भी बिना ऐप को ओपन किए आप फाइल में जाके इसको ओपन कर सकते हैं। Mains की बात कर लेते हैं तो Mains में मान लीजिए यहाँ पे एसे है, तो एसे का भी पूरा जो पेपर है वो यहाँ पे 2020 का, तो एक बार मैं आपको एसे का दिखा देता हूँ। तो ये हमारे सामने 2020 का एसे का पेपर जो है वो खुल के सामने आ गया, जो कि दो ही पेज का है, दो ही पेज में एसे जो है वो दो ही सेक्शन में आता है, तो ये आप देख सकते हैं। और इसको डाउनलोड पे क्लिक करेंगे, ये आपके डाउनलोड हो जाएगा। ऑप्शनल की बात करें तो ऑप्शनल का भी सारा पेपर जो है वो आपको यहाँ से मिल जाएगा और आप यहाँ से किसी भी जो ऐप है उसे ओपन करेंगे तो ये आपका सामने आ जाएगा, डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शनल की भी बात कर ले, कंपलसरी लैंग्वेज का सिमिलरली उसी तरीके से आपका जो भी लैंग्वेज है आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो पेपर की समस्या जो है वो खत्म हो गई। पेपर में एक और चीज़ देख लेते हैं, जैसे GS1 का कोई एक पेपर ओपन करके देख लेते हैं।
तो ये हमारे सामने जो जीएस पेपर वन है उसका जो है वो हमारा सामने पेपर है। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो दोनों में ही क्वेश्चन लिखा हुआ है, हिंदी में और इंग्लिश में। तो ये बहुत ही अच्छी बात है जो कि स्टूडेंट को चाहिए होता है। बहुत सारे स्टूडेंट हिंदी मीडियम से हैं, बहुत सारे इंग्लिश मीडियम से हैं, तो एक ही पेपर में दोनों जब क्वेश्चन मिल जाएगा तो उनको बेनिफिट मिल जाएगा। और इसको यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करेंगे ना तो ये आपका डाउनलोड भी हो जाएगा। देखिए यहाँ डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, अगर मैं इस पर क्लिक कर दूँ तो ये जाके मेरे फाइल में सेव हो जाएगा। फिलहाल मैं इसको कैंसिल करता हूँ। अब हमारा पेपर का जो समस्या है वो सॉल्व हो चुका है। फिर आगे बढ़ते हैं। Prelims का अगर सॉल्व पेपर चाहिए, सॉल्व किया हुआ, तो वो भी यहाँ पे आपको मिल जाएगा। जैसे यहाँ देखिए ये एक क्वेश्चन है, उसका आंसर भी यहाँ पे सॉल्व में आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो ये भी बेनिफिट आप उठा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे कुछ बुक्स लिस्ट दी गई हैं, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो Prelims के लिए बुक लिस्ट, तो ये सिर्फ बुक लिस्ट ही है, रिकमेंड है, यही जो आपको यूट्यूब पे और कोई भी सजेस्ट करता है वही है, तो ये तो बस स्किप कर देते हैं इसको। बुक्स की बात करते हैं तो बुक्स में देखिए, जैसे आपको मॉडर्न इंडिया एक spectrum की बुक चाहिए तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, आपके सामने spectrum का जो मॉडर्न इंडिया है वो ओपन हो चुका है। टोटल जो है वो 287 पेज का है। तो यहाँ पे आपको सारी बुक जो है वो ओपन हो जाएगी, यहाँ से आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको इसमें से कोई दूसरा चाहिए, बिपिन चंद्रा चाहिए, या फिर यहाँ ज्योग्राफी का जीसी लियोंग या माजिद हुसैन, या फिर इंडियन पॉलिटी का एम laxmikanth चाहिए, या इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का डी डी बासु चाहिए, या कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, कोई भी एक क्लिक करिए। फिलहाल laxmikanth को क्लिक करते हैं, यहाँ पे ये जो बुक है आपको मिल जाएगा। और इसी तरीके से सारे बुक जो हैं वो लगभग लगभग इन्वायरमेंट का, इकोनॉमी का Ramesh Singh का, इन्वायरमेंट Shakar IAS का, और इस तरीके से सारी चीज़ें जो हैं वो सोशल प्रॉब्लम्स जो है वो राम आहूजा का बुक आता है, बहुत ही अच्छी बुक है ये, आपको लेक्सिकन एथिक्स का, यानी सारे बुक्स जो है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। आप इसको सेव कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। फिर आगे बात आती है मैगजीन की, तो मैगजीन पे जब हम लोग क्लिक करेंगे इससे हमारे सामने जो है वो इंटरफेस खुल के आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे फर्स्ट जो है वो right to information, master key to good governance. अब गुड गवर्नेंस के लिए यहाँ पे दिया हुआ है, मतलब हर टॉपिक के रिलेटेड जो है वो आपको यहाँ डाउनलोड पर क्लिक करते हैं, डाउनलोड हो जाएगा। ठीक है, योजना मैगजीन चाहिए ईयर 2020 का, तो यहाँ पे जनवरी का यहाँ पे डाउनलोड करेंगे, फरवरी का यहाँ पे, मार्च का यहाँ पे, 2021 का भी आएगा, 2029 यहाँ पे 18, यानी कि ये बैक साइड का है, ये आगे भी अपडेट होते रहते हैं। पीआईबी की बात करें, इसको स्किप कर दीजिए, राज्यसभा को स्किप कर दीजिए। यहाँ पे MPR क्या है, अब MPR फिलहाल मान लीजिए मेरे को पता नहीं है, है ना, तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे आ, मुझे चेक करना है, मैं आपको ये सिखाना चाहता हूँ कि ये काम कैसे करता है। तो यहाँ पे पिन कोड डाल के आप अपने एरिया का पता कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे एक पिन कोड डालता हूँ, ये पिन कोड हमने यहाँ पे डाला। पिन कोड डालते ही इस एरिया में जो भी है, फॉर एग्जांपल मनोज तिवारी इस एरिया के जो है वो सांसद हैं, तो यहाँ पे कुछ डिटेल आ गई खुल के। कैसे, तो यहाँ पे देखेंगे तो सेवेंथ लोकसभा है ये, ठीक है, और यहाँ पे इनका पूरा डिटेल दिया हुआ है कि ये क्या क्या है, किस पार्टी से हैं, कब इलेक्टेड हुए हैं। और यहाँ पे आप देखेंगे select MP national average statistics, तो ये एक जानकारी मिल जाएगी, बहुत सारी जो डेटा है वो इनके बारे में मिल जाएगी। तो इससे आप अब जिस भी एरिया में रहते हैं, जिस जो भी पिन कोड है तो वहाँ का इंफॉर्मेशन जान सकते हैं। ये आपके स्टेट सिविल सर्विस या फिर दूसरे एग्जामिनेशन में काफ़ी हेल्प करेगा। मिनिस्ट्री की जो साइट है वो यहाँ पे सारी दी गई है, तो यहाँ पे क्लिक करते ही डायरेक्ट आप ये साइट खुल जाएगी, कहीं पे सर्च करने की जरूरत नहीं। Ministry of finance, ministry of women and child development, ministry of social justice and empowerment, ministry of culture, और इस तरीके से सारे नीति आयोग, ये सब दिया हुआ है। तो क्लिक करिए और वहाँ पे डायरेक्ट चले जाइए, तो ये एक बेनिफिट है। करेंट अफेयर्स के लिए आपको मैगजीन चाहिए तो यहाँ Vision IAS की मैगजीन जो है वो मिल जाएगी। आप यहाँ देखेंगे तो बहुत बैक साइड से आपको 2015 से मिलेगी, लेकिन आप लेटेस्ट आइए तो अभी दिसंबर का महीना चल रहा है, तो दिसंबर खत्म हो जाएगा तब दिसंबर की जो मैगजीन है वो आएगी। तो फिलहाल अभी नवंबर 2021 का। अब यहाँ पे क्लिक करेंगे तो फिर इस तरीके से आप ड्राइव या किसी भी ऐप से ओपन करेंगे और इस पीडीएफ खुल के आ जाएगी, आप उसको डाउनलोड कर लेंगे। तो मैगजीन का भी काम आपका हो जाता है। माइंड मैप क्या है इसको देख लीजिए। Mind map G S two, G S three, तो यहाँ पे जी एस वन के लिए पहले देखें। अब यहाँ पे क्या है ना कि आपको बहुत सारे फ्लो चार्ट जो है वो देखने को मिलेंगे, जो हो सकता है आपके एग्जाम में मदद करे और इससे काफ़ी आपको हेल्पफुल हो। तो माइंड मैप है ये G S two, G S three, इस, इस तरीके से आप इसका इस्तेमाल चाहे तो कर सकते हैं, कंपलसरी नहीं है। स्कीम इंपॉर्टेंट है तो स्कीम को देख लेते हैं, स्कीम में क्या क्या है। गवर्नमेंट की स्कीम है यहाँ पे देखिए। अब यहाँ पे जो भी चीज़ स्कीम आई है ना, जैसे कि स्वच्छ भारत, अब यहाँ पे nodal ministry, ministry of urban development, objective क्या है इसका, तो सब पॉइंट वाइज जो है वो है, इसका सेलिएंट फीचर क्या है, तो इस तरीके से जो स्कीम है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगी, तो कहीं और खोजने की जरूरत नहीं है। करेंट अफेयर्स की बात करें तो यहाँ पे एक तो आपको करेंट अफेयर्स ऊपर दिखेगा, नीचे पेपर दिखेगा। पेपर पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको Newspaper मिल जाएगा। फिलहाल Dainik jagran, यहाँ पे देखिए ये the Hindu, Times of India, Economics Times और फ्रंट, फ्रंट लाइन इकोनॉमिक या इस तरीके से कोई पेपर है। अब यहाँ पे देखिए Dainik jagran, तो Dainik jagran अगर आप देखेंगे तो ये हमेशा अपडेट नहीं हो रहा है, जैसे 15/7/2021 का ही अपडेट है अभी, लेकिन आप देखेंगे द हिंदू का, तो द हिंदू लेटेस्ट जो है वो अपडेट हो रहा है, यानी कि आज 27 दिसंबर है 2021 है, तो यहाँ का आप डाउनलोड करेंगे और हो जाएगा। टाइम्स ऑफ इंडिया 26, इकोनॉमिक्स टाइम, और यानी कि आप इसमें कह सकते हैं द हिंदू और इकोनॉमिक्स टाइम जो है वो regular time to time update हो रहा है, कोई भी गैपिंग नहीं है, और Dainik jagran वगैरह में गैप ही है। तो द हिंदू अगर पढ़ते हैं तो आप यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे, आपको सब्सक्रिप्शन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
तो लगभग आपने यहाँ पे देखा कि आपको बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो एक जगह पर मिल रही हैं। लगभग ias की जो Resources होती हैं वो सारा आपको यहाँ पे मिल रहा है और लगभग लगभग फ्री मिल रहा है। बस एक इसका डीमेरिट है कि इस बीच में जब भी आप ऑनलाइन रहेंगे ऐप पे तो ऐड भी आते हैं, तो ऐड पाँच मिनट का स्किप आप कर सकते हैं और अपना काम चला सकते हैं। आप यहाँ डाउनलोड करके फाइल में सेव कर लीजिए, फिर ऐप भी ओपन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो अगर ये वीडियो पसंद आया होगा तो एक लाइक कर दीजिए, फिर वीडियो पसंद नहीं आया होगा तो डिसलाइक कर दीजिए, और डिसलाइक क्यों किया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो मिलेंगे किसी इसी तरीके के कोई इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।